हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Doubtnut लाइव में। तो यार आज इस मास्टर क्लास में हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक तैयार करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट फिजिकल फिनोमिना है जिसकी वजह से आसमान नीला दिखाई देता है। गाना सुना है ना, आसमान है नीला क्यों, तो उसका रीज़न जानेंगे कि भैया आसमान एक्चुअल में नीला क्यों होता है, सनसेट के समय आसमान लाल क्यों हो जाता है, सूरज क्यों लाल दिखाई देता है, है ना। तो इन्हीं सभी चीज़ों को के ऊपर ये क्लास है, इन्हीं सभी चीज़ों की चर्चा की जाएगी। टॉपिक का नाम है scattering of light. सबसे पहले तो मैं आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगा जो लोग हमें देख रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल ग्लिच की वजह से डिले हो गया क्लास में, बट ठीक है, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, हम लोग स्टिल अभी कंटिन्यू करेंगे। चलिए बेटा, तो वो सीखते हैं सबसे पहले कि scattering of light होती क्या है। ठीक है, हाँ, scattering of light की अगर मैं बात करूं तो बेटा बहुत ही बेसिक फिनोमिना है। जैसे फिनोमिना क्या होते हैं लाइट के, देखो फिनोमिना होते हैं लाइट के रिफ्लेक्शन, फिनोमिना होते हैं लाइट के रिफ्रैक्शन। हम लोगों ने पढ़ा है दसवीं में भाई, लेंस का चैप्टर पढ़ाया था, याद कर ले, रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों चीजें पढ़ाई थी। तो ये फिनोमिनाज ऑफ लाइट है। अब scattering of light का मतलब क्या है, स्कैटरिंग हो रही है लाइट की। स्कैटरिंग का मतलब क्या होता है, फैल जाना। क्या होता है, फैल जाना। तो फैल जाने का मतलब स्कैटरिंग होता है। तो लाइट जब फैल जाती है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं scattering of light. अब एक्चुअल में लाइट में लाइट कैसे कलर की हमें दिखाई देती है, पहले ये बताओ बच्चों, कैसे कलर की हमें दिखाई देती है लाइट? सफेद कलर की, व्हाइट कलर की दिखाई देती है। अरे सन से जो लाइट आती है, सूरज से, वो सफेद कलर की होती है। लेकिन हमने human eye and colourful world में एक चीज पढ़ी थी जिसका नाम था डिस्पर्शन। प्रिज्म लगाया था, प्रिज्म पे लाइट गिराई थी और उस लाइट की वजह से क्या हो रहा था, उस लाइट की वजह से हमें दिखाई दे रहा था क्या, सात कलर लाइट के। क्या दिखाई दे रहा था बेटा, सात कलर दिखाई दे रहा था किसके, लाइट के। ठीक है, एक बार आ, फिर से लेके आते हैं उसी पेज को जहां से हमने स्टार्ट किया था। चलिए चलिए, बहुत सही बहुत सही, ओके। तो देखो यार, हम क्या बता रहे हैं, हम आपको एक बात बता रहे हैं कि जो प्रिज्म है उस पर अगर मैं व्हाइट लाइट को क्या करता हूं, इंसिडेंट करता हूं, तो वो अपने सात कॉन्स्टिट्यूएंट कलर में डिवाइड हो जाती है और उनका ऑर्डर क्या रहता था, हमेशा विबग्योर के उसमें रहता था, मतलब कि जिसकी वेवलेंथ ज्यादा है वो कम बैंड होगी, है ना, इनवर्स होती थी बैंडिंग वेवलेंथ के, जिसकी वेवलेंथ कम है वो ज्यादा बैंड होगी। तो वायलेट कलर की क्या होती थी वेवलेंथ, सबसे कम होती थी और एनर्जी सबसे ज्यादा होती थी। ये चीज याद रखनी है बच्चों, V I B G Y O R, VIBGYOR. इसमें वायलेट से और रेड की तरफ जब मैं जाऊंगा तो बेटा क्या होगा, तो बेसिक सा एक फिनोमेना होगा कि वेवलेंथ ऐसे बढ़ेगी। वेवलेंथ कैसे बढ़ेगी, वेवलेंथ ऐसे बढ़ेगी, ठीक है, यानी कि सबसे कम होगी वॉयलेट की, फिर इंडिगो की, फिर ब्लू की, फिर ग्रीन की, फिर येलो की, फिर ऑरेंज की एंड then red की। ठीक है, तो हमें क्या समझ में आ गया, हमें ये चीज समझ में आ गई कि जिस कलर का सबसे ज्यादा क्या होता था, वेवलेंथ होता था वो कम बेंड होता था, और जिसका वेवलेंथ सबसे कम होता था सबसे ज्यादा बेंड होता था, ठीक है। ये चीज हमें समझ में आ गई थी, बेंडिंग के बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है, बहुत सही। अब हम आज पढ़ रहे हैं scattering of light. तो मैंने ये फिनोमेना बस आपको इसलिए एक्सप्लेन किया डिस्पर्जन का कि आपको ये चीज की फील आ जाएगी लाइट में बेटा सात कलर होते हैं, सात कलर होते हैं लाइट में, बिल्कुल सात कलर होते हैं। अब यार एक और चीज सोचो कि लाइट में सात कलर होते हैं तो भाई अगर वो लाइट फैल रही है तो सातों कलर में फैलेगी। स्कैटरिंग का एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है उसे समझते हैं। देखो, deflection of a ray from a straight path, for example by irregularities in the propagation medium, particles और in the interface between two medium. मतलब क्या होता है कि जैसे लाइट हमारे पास जब सूरज से आती है ना, तो बीच में बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारी गैसेस होती हैं, बहुत सारे धूल मिट्टी के कण होते हैं, धूल मिट्टी के पार्टिकल होते हैं ना बहुत सारे। पॉल्यूशन भी आजकल तो बहुत ज़्यादा रहता है, अभी तो कम हो गया है इस टाइम पे, लेकिन बट लॉकडाउन से पहले कितना पॉल्यूशन होता था। तो मतलब ये है कि धूल मिट्टी, गैसेस, बहुत सारी चीज़ें हमारे आसपास की सराउंडिंग में होती हैं। तो लाइट आएगी तो ऑब्वियस सी बात है वो टकराएगी उनसे। अब टकरा के क्या होता है, लाइट जब टकराती है ना उन पार्टिकल से, तो उन पार्टिकल से टकराने के बाद वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट कलर में टूट के ऐसे फैल जाती है चारों तरफ, ठीक है। कैसे फैल जाती है? ऐसे फैल जाती है चारों तरफ, मतलब कहीं पे लाल, नीला, indigo, violet, yellow, orange, green, सारे कलर उसमें से क्या होते हैं, ऐसे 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 इस तरह से फैल जाते हैं, ठीक। <coughs> इस फिनोमिना को बोलते हैं scattering of light. क्लियर है बेटा, सभी को समझ में आ गया? चलो, तो scattering of light क्या बोलते हैं? scattering of light की डेफिनेशन आप लोगों के सामने है, नजर आ रही है आप लोगों को। और scattering of light का जो मीनिंग है वो मैंने आपको समझा दिया है कि लाइट का किसी भी मीडियम के पार्टिकल से टकरा के अपने सात कलर में टूट के फैल जाना, एक बेसिक और देसी डेफिनेशन है। सात कलर में फैल जाना क्या कहलाता है, उसका स्कैटरिंग कहलाता है, ठीक है भाई। अब देखो क्या है, हमें बेसिक चीज समझाई हुई है, it is consequence of interaction of light with the electric field of scattering particle. मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह आपको याद नहीं रखना है, ठीक है, इस पे ध्यान नहीं देना है, ये क्या चीज है, दसवीं क्लास में नहीं है, बारहवीं में आएगा, इस पे बाद में बात करेंगे, ठीक है। मतलब यह है कि लाइट जो है पार्टिकल से टकराएगी, तो पार्टिकल से टकराने की वजह से ही स्कैटरिंग हुई है। अगर कोई लाइट पार्टिकल से नहीं टकराएगी ना तो उसकी स्कैटरिंग नहीं होगी, ये बात याद रखनी है। अगर कोई पा-, लाइट पार्टिकल से नहीं टकराएगी तो स्कैटर नहीं करेगी। स्कैटर कब करेगी? जब पार्टिकल से टकराएगी। किसी भी मीडियम में बहुत सारे पार्टिकल हैं, अगर बहुत सारे पार्टिकल मीडियम के अंदर हैं तो बेटा उनके अंदर अगर आप लाइट छोड़ोगे ना, लेजर लाइट मार के देखना, तो आपको वो सारे पार्टिकल कैसे उसी लेजर लाइट के कलर जैसे दिखने लगेंगे। वो छोटे-छोटे पार्टिकल लेजर लाइट कलर जैसे दिखेंगे। क्यों दिखेंगे बेटा? ऐसे दिखेंगे क्योंकि एक्चुअल में हो क्या रहा है कि लाइट टकरा के इधर उधर रिफ्लेक्ट कर रही है पार्टिकल से।
अगर पार्टिकल नहीं होंगे तो वो सीधी निकल जाएगी, फिर आपको पार्टिकल लाल नहीं दिखेंगे, है ना। समझ में आ गया? एक्चुअल में होता क्या है, होता कुछ ऐसा है बेटा कि जैसे मान लो एक आप पानी लो, पानी लो, उसमें लाल कलर डालो, क्या डालो, लाल कलर डालो, या पानी ले लो, सिंपल पानी ही ले लो, ठीक है, मतलब व्हाइट पानी लो, अंधेरा कर लो कमरे में और लाल कलर की लेजर लाइट डालो। अब जैसे आप लाल कलर की लेजर लाइट डालोगे ना, तो लाइट पड़ेगी पहले ग्लास पे, ग्लास से घुसेगी अंदर पानी के। अब आपको थोड़ा थोड़ा पानी लाल दिखाई देने लगेगा, मतलब पानी के मॉलिक्यूल्स भी लाल लाल दिखाई देने लगेंगे। क्यों है हुआ ऐसा? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पार्टिकल होते हैं ना, वाटर के मॉलिक्यूल होते हैं, उनसे लाइट टकराई, फिर दूसरे पे पड़ी, फिर उससे टकराई, फिर तीसरे पे पड़ी, फिर उससे टकराई, फिर चौथे पे पड़ी, इसलिए वो मॉलिक्यूल्स का कलर ऐसा हो गया और हमें पूरा पानी लाल दिखाई देता है। अब ऐसा मान के चलो कि वहां पे कोई पानी वगैरह, मतलब पानी रखा हुआ है और कुछ है ही नहीं, मतलब ऐसा समझो कि ऐसा कोई आ, मीडियम है, आ, ऐसा कोई मीडियम है जिसमें आ, बोल सकते हैं कि मॉलिक्यूल्स नहीं है। मतलब कि आप यहाँ पे अगर देखोगे, यहाँ पे मेरे आसपास, तो यहाँ पे धूल मिट्टी कुछ भी नहीं है, मॉलिक्यूल नहीं है, तो यहाँ पे मैं लेजर लाइट मारूंगा ना तो सीधी निकल जाएगी, मुझे यहाँ की चीज़ें थोड़ी ना लाल दिखाई देंगी। जबकि पानी तो मुझे थोड़ा थोड़ा लाल दिखाई देने लग गया था। क्यों? क्योंकि वहाँ पार्टिकल थे पानी में, वहां से लाइट इधर उधर टकरा के रिफ्लेक्ट कर रही थी, मतलब स्कैटर कर रही थी, ठीक है। यहाँ कुछ भी नहीं है तो वो सीधी निकल जाएगी। यहाँ का आसपास का माहौल क्या नहीं होगा, यहाँ का आसपास का माहौल लाल नहीं होगा अगर लेजर लाइट लाल है तो। लेकिन पानी हो गया था, पानी के मॉलिक्यूल्स की वजह से, क्योंकि मॉलिक्यूल से लाइट टकरा रही थी, ठीक है। तो बेटा बिल्कुल बेसिक चीज है, आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी कि scattering of light एक बहुत ही ज्यादा बेसिक फिनोमिना है, जिसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं कि अगर कहीं पे मीडियम है, पार्टिकल है, लाइट का पार्टिकल से टकरा के फैल जाना, अपने कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में फैल जाना क्या कहलाता है, scattering of light. अब देखो क्या लिखा हुआ है, it is the primary mechanism of physical observation, मतलब प्राइमरी मैकेनिज्म है फिजिकल ऑब्जर्वेशन की, ठीक है। चलिए अब देखो, हमें जनरली ये सवाल बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है कि आसमान है नीला क्यों, और दूसरी चीज जो हमसे पूछी जाती है वो बच्चों के दिमाग में ही आती है। मतलब दो तरीके से हम ये इस सवाल को एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक तो बच्चों के दिमाग में सवाल आता है, क्या आता है कि आसमान नीला क्यों है। दूसरी है कि एग्जाम में भी पूछी जाती है आसमान नीला क्यों है। तो देखो समझो मेरी बात को भाई, यहाँ पे सूर्य भगवान बैठे हुए हैं, सूर्य देवता यहाँ पे कहीं बैठे हुए हैं, यहाँ से लाइट निकली, ठीक है, निकली, चलो तो as sunlight moves through the atmosphere, longer wavelength, for example red, pass straight through. मतलब क्या है, मतलब यह है कि एक्चुअल में क्या होता है कि सूरज से लाइट निकली, मतलब मान लो यहाँ पे सूरज है, यहाँ पे कहीं पे सूरज है, यहाँ पे सूरज है, ठीक है, यहाँ से लाइट निकली, आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है, यहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल टकराई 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 टकराई, यहाँ पे आदमी खड़ा हुआ है, यहाँ पे उसकी आंखों पे गिरने वाली है, ठीक है। तो होता क्या है कि छोटी वेवलेंथ जो होती है, छोटी वेवलेंथ कौन सी होती है बेटा, छोटी वेवलेंथ देखो फिर से लिख देता हूँ, वी आई बी विबग्योर, जी वाई ओ आर, ठीक है। तो छोटी वेवलेंथ है वॉयलेट, इंडिगो और ब्लू, और बड़ी कौन सी है? येलो, ऑरेंज और ग्रीन। सबसे बड़ी है वेवलेंथ, सॉरी येलो, ऑरेंज और रेड। सबसे बड़ी वेवलेंथ होती है रेड और सबसे छोटी होती है वॉयलेट, ठीक है। चलिए तो देखो यार, मेरे को एक चीज बेसिक सी पता है और मुझे अच्छे से ये बात समझ में आती है। क्या सा बात समझ में आती है कि यार जो बड़ी वेवलेंथ है, बड़ी वेवलेंथ कौन सी है? रेड, वो दूरी ज्यादा ट्रेवल कर पाएगी और छोटी वेवलेंथ है वो कम दूरी ट्रेवल कर पाएगी, ठीक है। तो देख यहां से लाइट आई, ऐसे टकराई पार्टिकल से और छोटी वेवलेंथ तो स्कैटर हो गई, फिर बड़ी बची, लाल बची, वो चलती गई, फिर अगेन लाइट टकराई, है ना। वो मतलब ऐसा है कि जितनी भी लाइट की रेज आ रही हैं उन सब में से टकराने के कारण, मीडियम से बार बार टकराने के कारण, मीडियम के पार्टिकल से बार बार टकराने के कारण छोटी वेवलेंथ तो वहीं पे स्कैटर हो जाती है, मतलब ऐसे आई और उड़ गई। स्कैटर क्या होता है? स्कैटर मतलब फैलना। तो छोटी वेवलेंथ तो फैल जाती है वहीं पे, सिर्फ बड़ी वेवलेंथ ही क्या करती है, बड़ी वेवलेंथ ही क्या करती है, स्ट्रेट पास हो पाती है, ठीक है। बड़ी वेवलेंथ ही क्या करती है, स्ट्रेट पास हो पाती है मीडियम के थ्रू, ठीक है। तो अगर छोटी वेवलेंथ ऊपर ही उड़ गई, छोटी कौन सी होती है, वायलेट, इंडिगो, ब्लू, छोटी वेवलेंथ ऊपर ही उड़ गई तो भाई इसका मतलब आसमान में क्या हो गया, नीला कलर स्कैटर हो गया, फैल गया नीला कलर। तो इसीलिए लगता है, ऐसा लगता है कि पेंट कर दिया है किसी ने ऊपर नीला आसमान में, क्योंकि इसलिए ऐसे बोलते भी है पेंट द स्काई, है ना, paint the sky blue, paint the sky red, ऐसा कुछ फील होता, मतलब कभी सुना होगा आपने कहीं पे इधर उधर कोट लिखी हुई सुन ली होगी, ठीक है। चलिए बाकी ठीक है, मतलब बेसिक ऑब्जर्वेशन है। हमने एक चीज सीखी है यहाँ पे कि लाइट जब आएगी पार्टिकल से टकराएगी तो छोटी वेवलेंथ तो उड़ जाती है, उड़ गई, कहाँ उड़ गई, ऊपर, ऊपर ही रह गई, सिर्फ बड़ी धरती पे पहुंचेगी। तो ऊपर रह गई तो ऊपर कौन कौन सी रह गई बेटा, वॉयलेट, इंडिगो और ब्लू। तो वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू ऊपर ही रह जाती है, जिसकी वजह से हमें जो कलर है आसमान का वो लगभग लगभग ब्लूइश दिखाई देता है। अब वो वॉयलेट क्यों नहीं दिखाई देता, ये भी एक सवाल बनता है एक नंबर का बोर्ड के एग्जाम में कि नीला ही क्यों, सबसे छोटी वेवलेंथ तो वॉयलेट है तो वॉयलेट दिखाना चाहिए, सबसे पहले तो वॉयलेट ही उड़ेगा आसमान में, तो आसमान कलर वॉयलेट क्यों नहीं है या इंडिगो क्यों नहीं है, ब्लू ही क्यों है? तो बेटा उसका रीजन ये है, हमारी आंखें जो है ना वो सेंसिटिव होती है ब्लू कलर की तरफ। आंखें क्या होती हैं, ज्यादा सेंसिटिव होती हैं ब्लू कलर की तरफ, ब्लू कलर के लिए ज्यादा सेंसिटिव होती हैं। तो हम वायलेट कलर को सूदिंग नहीं समझते, तो हमारी आंखों को ब्लू कलर दिखाई देता है। वायलेट अगर होगा भी ना आसमान में तो वो हमें दिखाई नहीं देगा, ठीक है। हमें कौन सा कलर दिखाई देगा, ब्लू, क्योंकि हमारी आईज जो है वो more sensitive towards the blue colour, ठीक है। क्लियर, चलो समझ में आ गया। किसी भी बच्चे को कोई डाउट जल्दी बताओ, अगर किसी भी बच्चे को कोई डाउट है तो बेटा हम डिस्कस कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, बेसिक चीज़ है। चलिए तो अब एक बारी मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ कि क्या डाउट है किसी भी बच्चे को, अगर डाउट आ भी रहा है तो। चलिए हाँ ओके, हैप्पी टीचर्स डे बच्चे बोल रहे हैं, बहुत बहुत शुभकामनाएं बेटा आप सभी को भी, और थैंक यू आपकी विशेष के लिए, प्यारी प्यारी विशेष के लिए। चलिए, However, shorter wavelengths, example blue, interact with the gas molecule and scatter in the atmosphere. ठीक है, मतलब कि आप लोगों को बता दिया कि लॉन्गर वेवलेंथ तो नीचे पहुंच जाती है, लेकिन छोटी वेवलेंथ क्या हो जाती है, स्कैटर हो जाती है इंटरेक्ट करके गैस के साथ में और एटमॉस्फेयर में फैल जाती है, इसलिए हमें एक्चुअल में आसमान का रंग नीला दिखाई देता है। आसमान क्या नीला है? अगर आपसे पूछा जाए क्या आसमान नीला है, नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि बेटे सीधी सी बात है, आसमान जो है वो खाली स्पेस है हमारे चारों तरफ का। हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में जो गैसेस से लाइट टकराई है वो यहीं पे आसपास में ही कहीं स्कैटर हो गई नीले कलर की। आसमान कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं है और आसमान की कोई लिमिट भी नहीं है। आसमान एक्चुअल में स्पेस है, खाली जगह है। अब वो आसपास हमारी आंखों के आसपास यहाँ पे नीली लाइट फैली हुई है, यहाँ पे नीली लाइट फैली हुई है, इसलिए हम सोचते हैं आसमान तो पूरा ही नीला, मतलब ऊपर सब कुछ नीला ही नीला है। समझ में आ गया सभी लोगों को? एस्ट्रोनॉट जो जाते हैं ना ऊपर स्पेस में, उनको आसमान काला दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वो स्पेस में ही रहते हैं और स्पेस से स्पेस तो काला ही दिखाई देगा ना। अरे इस कमरे में खड़ा हूं मैं और इस कमरे में मान लो पीछे यहाँ पे कुछ है, ये ब्लू स्काई दिखा, ब्लू स्क्रीन है, मान लो ब्लू मुझे दिखाई दे रहा है, तो भैया ऑब्वियस सी बात है अगर मैं कमरे में खड़ा हूं तो मुझे ब्लू ही दिखाई देगा। बाहर वाले को कुछ और दिखाई दे सकता है, हो सकता है इसका कलर बाहर रिफ्लेक्ट होकर रिफ्लेक्ट होकर लाइट की कुछ प्रॉपर्टी या फिनोमिना को फॉलो कर कुछ और दिख रहा हो। तो जो ऑब्वियसली, अ, स्पेस में खड़ा हुआ है तो उसे तो पता है कि आसमान जैसी तो कोई चीज़ ही नहीं है, उसे पता है ये तो खाली आसपास का स्पेस है, लेकिन हमें आसमान दिखता है, हम स्काई बोलते हैं, एक्चुअल में वो खाली स्पेस है, कुछ नहीं है। ठीक है, समझ में आ गया बेटा सभी बच्चों को? चलो हाँ, अरे बेटा समझ में आ जाना चाहिए। देखो हाँ मैं बताता हूँ, देखो क्या है बात ऐसी है कि, अ, ब्लू कलर क्या है, ब्लू कलर क्यों आसमान का दिखाई दे रहा है, आसमान क्या है पहले ये समझना जरूरी है। आसमान कुछ ऐसा नहीं है कि एक छत है आसमान जिसको ब्लू कलर कर दिया गया है, नहीं, हम यहां से ऊपर जाएंगे तो सब कुछ खाली खाली है। हमारी धरती देखिए ना ऐसे घूम रही है और चारों तरफ खाली स्पेस है, तो हमारी धरती के थोड़ी सी ऊपर जो जगह है ना उसे हम आसमान बोल लेते हैं। हमारी दुनिया इतनी छोटी सी, हम उसके आसपास की जगह को भी छोटा ही समझते हैं, हमें पता ही नहीं अभी तो मार्स भी है, अभी तो प्लूटो भी है, अभी तो पता नहीं कौन कौन से वीनस भी है, सैटर्न भी, अभी तो दुनिया भर के प्लानिट बचे हुए, सन है, मून है, मतलब बहुत सारी चीजें हमारे ब्रह्मांड में, बहुत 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 सारी चीजें इस यूनिवर्स में, पता नहीं कितनी मिल्की वे, कितनी गैलेक्सी, पता नहीं क्या क्या है। तो मतलब आप ये चीज मान के चलो, ये चीज समझ के चलो कि हमने अपनी अर्थ के जो सराउंडिंग है, मतलब जहां पे बहुत सारी गैसेस वगैरह हैं, वहां जो चीजें रहती हैं उसे आसमान बोल दिया है। अब वहां पे ना गैसेस से रिफ्लेक्ट होके लाइट पड़ पड़ के पड़ पड़ के छोटी वेवलेंथ रिफ्लेक्ट होके वहां नीला कलर जम गया है, तो हमें नीला कलर दिखाई देता है आसमान का, है वो ब्लैक एक्चुअल में। चारों तरफ स्पेस में क्या है, ब्लैक। अब देखना कभी मूवी देखना, कोई इंटरस्टेलर मूवी का नाम सुना होगा, मुझे बड़ी अच्छी लगती है, तो वहां देखना आप लोग कि दूसरे प्लानेट पे जब कोई आदमी जाता है तो बहुत कैसा दिखाई देता है, सब कुछ, सब कुछ ब्लैक दिखाई देता है आसपास। क्यों वहां लाइट नहीं होती है?
और लाइट नहीं आ रही है वहां पे अगर, तो बेटा ऑब्वियस सी बात है जहां लाइट नहीं वहां सब कुछ ब्लैक है। ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को? चलो अब चलते हैं, चलते हैं आगे। अब हमने एक और चीज सीखी कि आ, छोटी वेवलेंथ जो होती है वो जल्दी स्कैटर होती है और बड़ी वेवलेंथ जो होती है वो कैसे स्कैटर होती है, लेट स्कैटर होती है, यानी कि वो धरती तक पहुंचती है। ठीक है, हाँ अब देखो यार एक और चीज समझनी है, स्कैटरिंग है ना, लाइट जो आ रही है उसकी स्कैटरिंग जो है वो पार्टिकल के साइज पे भी डिपेंड करती है, है ना। मतलब गैस के पार्टिकल से टकरा के ही ब्लू कलर क्या हुआ, क्या हुआ, ब्लू कलर स्कैटर हुआ। क्या मैं ब्लू कलर अपने हाथ से टकरा के निकाल सकता हूँ कि लाइट यहाँ पे आई तो ब्लू कलर में निकल जाएगी? नहीं, मेरा हाथ बड़ा पार्टिकल है जिसके साथ लाइट इंटरेक्ट कर रही है, वो अपने रिलेटिव साइज के साथ ही क्या करेगी, इंटरेक्ट करेगी, तभी स्कैटरिंग होगी। स्कैटरिंग का फिनोमिना भी याद रखना। स्कैटरिंग कब पॉसिबल है, कब होगी बेटा स्कैटरिंग? स्कैटरिंग सिर्फ तभी होगी जब, जब लाइट को अपने बराबर के पार्टिकल मिलेंगे छोटे छोटे। ठीक है, क्लियर है? चलो तो आगे चलते हैं अगली चीज पे। scattering of light हमने समझ लिया है, चलिए बेटा आगे चलते हैं। ओके, अब देखो सन, सन जो है वो शाम के टाइम में लाल दिखाई देता है और सन के आसपास का ओरिजन, ओराइजन या जो भी बोलते हो आप उसे, वो भी लाल दिखाई देता है। ठीक है, ये सारी चीजें हमें क्या दिखाई देती है, लाल दिखाई देती है। अब ऐसा क्यों होता है ये समझ लेते हैं। ठीक है, ऐसा क्यों होता है ये समझ लेते हैं। देखो एज द सन अप्रोचेस, पहले तो ये सारी चीजें जो नोट्स हैं इसे याद रखना है बेटा, और इसे अपनी नोटबुक में नोट करके रख लेना, क्योंकि अगर आप इसे नोट करके रखोगे तो ये डेफिनेशन आप लिख के आ सकते हो। ठीक है, इसके नंबर आपको पूरे मिलेंगे, क्योंकि लिखने का जो तरीका होता है बोर्ड के एग्जाम में उसके भी बच्चों को नंबर मिलते हैं। अगर कोई टीचर है, कॉपी चेक कर रहा है और उसे किसी बच्चे ने देख लिया कि भाई किसी बच्चे ने अच्छा लिखा हुआ है, तो डेफिनेटली वो क्या करेगा, अप्रिशिएट करेगा बच्चे को और अच्छे नंबर दे देगा। तो आपको लिख के भी साफ सुथरा और अच्छे से लिख के आना है। ठीक है बेटा, चलो तो as the sun approaches the horizon during sunset, sunlight travels longer distance to reach our eyes. Hence, light with shorter wavelengths, example blue, violet और indigo, बताया था shorter wavelength है ये, are scattered more before reaching to our eyes and thus sunset appear red. समझ में आया क्या हुआ? ऐसा हुआ कि सन जो है वो ओराइजन पे जा रहा है। कहाँ जा रहा है? ओराइजन पे। अब ओराइजन पे जब सन जाता है, ओराइजन पे जब जाता है तो सन से जो लाइट निकली उसे ज़्यादा दूरी ट्रेवल करनी। जब सन छुप रहा होता है ना उस टाइम पे, और जब उगरा होता है उस टाइम पे, सन को क्या करनी, सन से लाइट को क्या करनी पड़ती है, ज़्यादा दूरी तय करनी पड़ती है, दिन में कम करनी पड़ती है, तभी तो हमने गर्मी लगती है। जब सन हमारी धरती के पास रहता है तो हमें गर्मी लगती है पूरे दिन भर। शाम को और जस्ट सुबह सुबह बहुत अच्छा मौसम होता है, बहुत सुंदर मौसम होता है और बहुत अच्छा भी लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि उस टाइम पे लाइट को ज़्यादा दूरी ट्रैवल करनी पड़ रही है। ज़्यादा दूरी ट्रैवल करने के कारण सन हमसे दूर जा चुका है और काफ़ी सुहावना और ठंडा हमें लगता है।
ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को? जी और ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। अब देखो यार, हाँ ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है, बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है। आगे चलते हैं। अब जब सन नीचे छुप रहा होता है, क्या कर रहा होता है, छुप रहा होता है, तो यार उस टाइम पे, उस टाइम पे क्या होता है, उस टाइम पे सन से जो लाइट निकली उसे बहुत ज़्यादा दूरी ट्रेवल करनी पड़ती है, ज़्यादा दूरी ट्रेवल करनी पड़ती है, बिल्कुल सही बात है। अब अगर सन से जो लाइट निकली उसे ज़्यादा दूरी ट्रेवल करनी पड़ रही है तो छोटे-छोटे कलर तो पहले ही रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, पहले ही रिफ्लेक्ट हो गए। देखो लिखा हुआ है light with shorter wavelength are scattered more before reaching to our eyes and the sunset appear red. सिर्फ सारी लाइट रिफ्लेक्ट हो जाती है, सिर्फ एक ही कलर बचता है जिसकी वेवलेंथ होती है सबसे बड़ी, कौन सी, रेड। रेड कलर की वेवलेंथ हमारी आंखों पे आके पड़ती है, जिसके कारण हमें क्या दिखाई देता है, आसमान उस टाइम पे लाल दिखाई देता है, ओरिजिन भी लाल दिखाई देता है, सन भी लाल दिखाई देता है। मतलब समझे मैंने क्या बोला? देखो लाइट सन से आ रही है दोनों केस में, एक में आसमान नीला दिखाई दे रहा है, एक में आसमान लाल दिखाई दे रहा है। रीजन क्या है? रीजन दोनों का एक ही है, स्कैटरिंग। लेकिन एक में काम ऐसा हो रहा है कि सारी लाइट स्कैटर हो गई पहले ही, ब्लू कलर पूरा ऑलरेडी स्कैटर हो चुका है पहले ही, और ऊपर स्कैटर हो गया, ऊपर ही स्कैटर हो गया, इसलिए आसमान नीला है, ठीक है। लेकिन दूसरे केस में क्या हुआ, दूसरे केस में ना लाल लाइट हमारी आंखों पे पहुंची, इसलिए हमें क्या दिखाई दे रहा है, सन रेड दिखाई दे रहा है। समझ में आ गया बेटा सभी लोगों को, क्लियर है, समझ में आ गया? चलिए बहुत सही बात है, बहुत अच्छी बात है। अब बच्चों का ड-, सवाल ये भी होना चाहिए कि सर, अ, जब आसमान में से नीली लाइट रिफ्लेक्ट हो गई थी और लाल तो तब भी हमारी आंखों पे पहुंची होगी, तो मैंने बोला हाँ बेटा लाल तो तब भी आंखों पे पहुंचती है। तो लाल लाइट आ कहाँ से रही है, सूरज से, तो सूरज तो तब भी लाल ही दिखाई देता है मुझे, येलो येलो दिखाई देता है ना, और हम देख नहीं सकते सन की तरफ उसकी तेज रोशनी के कारण, बाकी शाम को आके लाल ही दिखाई दे रहा है, ऑब्वियस सी बात है। अरे जब ब्लू स्कैटर हो रही है तो पहुंच तो लाल तब भी रही है, और शाम को भी लाल ही पहुंचती है और दिन में भी लाल ही पहुंचती है, लेकिन दिन में जो है वो आसमान नीला दिखाई दे रहा है, सूरज नीला होने की बात नहीं कर रहा। ऑब्जेक्ट जो है जिसको हम देख रहे हैं, लाइट देखो ये पेन मुझे क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि इससे लाइट निकल रही है और मेरी आंखों पे पड़ रही है, तो इससे जिस कलर की लाइट निकलेगी वही मेरे आंखों पे पड़ेगी। मतलब ब्लैक कलर की निकली तो मेरे, मतलब ब्लैक नहीं एक्चुअल में तो रिफ्लेक्शन की वजह से मुझे दिखाई दे रहा है कि ऐसे लाइट पड़ के और दिख रही है, ठीक है। तो मतलब ये है कि जिस कलर की लाइट निकलती है किसी भी ऑब्जेक्ट से, है ना, या रिफ्लेक्ट होती है किसी भी ऑब्जेक्ट से, वो वैसा ही दिखाई देगा, ठीक है। हाँ, तो हमने बोला कि जिस, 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 जिस तरह की लाइट हमें दिखाई देती है, जिस तरह की लाइट हमें दिखाई देती है और वो, अ, वो वैसी ही लाइट होती है जिस कलर का हमारा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। अब देखो जब, अ, रिफ्लेक्ट हुई थी लाइट या स्कैटर हुई थी तो नीली तो ऊपर स्कैटर हो गई, लाल आंख पे पहुंची, तो लाल आंख पे पहुंची लाइट आ कहाँ से रही है, सूरज से, तो सूरज तो लाल ही दिखाई दे रहा है, तो वही तो हम बात कर रहे हैं। आसमान नीला क्यों दिखाई दे रहा है इसका रीजन अलग है, क्योंकि ऊपर ब्लू लाइट फैल चुकी है इसलिए ऊपर की चीजें लाल हैं, सूरज तो सॉरी ऊपर की चीजें नीली हैं, सूरज तो लाल ही दिखाई दे रहा है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। चलिए बेटा, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब देखो एक चीज़ होती है मियर स्कैटरिंग। ये हालांकि दसवीं के सिलेबस में मैं बोल रहा हूँ, प्रोबेबली हो सकता है दसवीं के सिलेबस में ये चीज़ जो है वो पूछी ना जाए, लेकिन बस नाम के लिए पता होनी चाहिए क्योंकि मास्टर क्लास है तो हम थोड़ा एक्स्ट्रा सीख लेते हैं मास्टर क्लासेस में कि it occurs when the size of the particle becomes equivalent to और greater than the wavelength of the incident light. मतलब कि जो लाइट की वेवलेंथ है ना, इस वेवलेंथ से ज़्यादा बड़ा क्या हो जाए पार्टिकल का साइज, तो ये टकरा के क्या करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी, कौन सा मतलब स्कैटर होगी, और कौन सी स्कैटरिंग बोलेंगे उसे, मियर स्कैटरिंग, ठीक है। क्लियर है बेटा? चलो बहुत अच्छी बात है। तो काफ़ी सारे बच्चों ने आज हैप्पी टीचर्स डे विश किया है, तो प्यारे प्यारे बच्चों को बहुत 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 शुभकामनाएं और बधाइयाँ हमारी तरफ से भी बेटा। हाँ, आपके लिए हम ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे, बस आप भी बदले में उतनी ही मेहनत हमारे साथ साथ करते रहें, ठीक। चलिए अब देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज़ दी हुई है, क्या दी हुई है कि scattering changes from being isotropic to a distortion in forward scattering direction. मतलब ये जो लाइन है ये एक्चुअल में ज़्यादा सेंस बनाएगी जब आप ट्वेल्थ क्लास में चले जाओगे, ठीक है। मतलब आइसोट्रोपिक वगैरह और डिस्टॉर्शन वगैरह इनका मीनिंग आपको ठीक से पता नहीं। चलिए, है ना, हाँ, white glare around the sun is also due to my mie scattering. Mie scattering के कारण क्या होता है, जो सन के चारों तरफ वाइट ग्लेयर, मतलब कि बहुत, हाँ बहुत बहुत, हाँ बस आ, आ, ऐसा होता है, ऐसा होता है कि जो वाइट ग्लेयर होता है ना सन के चारों तरफ, जो सूरज है उसके चारों तरफ जो वाइट वाइट झिल्ली सी दिखाई देती है, वो किसके कारण दिखाई देती है, वो दिखाई देती है हमें, वो किसके कारण दिखाई देती है, मियर स्कैटरिंग के कारण बेटा, ठीक है, क्लियर है। चलो तो हमें अच्छे से समझ में आ गया कि मियर स्कैटरिंग के कारण हमें वाइट ग्लेयर समझ दिखाई दे रही है। क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि जो सन से लाइट निकल रही है ना, वो फिर आ, स्केट स्कैटर नहीं हो पा रही है वहां पे, यहाँ नीचे आके स्कैटर हो रही है। तो मियर स्कैटरिंग क्या कह रहा है, मियर स्कैटरिंग बोल रहा है कि एक्चुअल में ऐसे पार्टिकल से हिट कर रही है लाइट जो ऑलरेडी लाइट की वेवलेंथ से बड़ा है, तो वहीं पे कहीं ना कहीं बड़ी वेवलेंथ, जो लाइट की वेवलेंथ है वो बड़े पार्टिकल से टकरा चुकी है, वहीं के वहीं क्या हो गई, वो इस तरह से इस तरह से इस तरह से घूम गई, ठीक है बेटा। रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है ये, ठीक है, आप लोगों को बता देता हूँ, लाइव वीडियो है ये और मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि आप लोग पढ़ रहे हैं। आपका काम होना चाहिए पढ़ना, बेसिकली मेरी तरफ से आपका काम होना चाहिए पढ़ना। अगर आप टीचर्स डे पे किसी टीचर को अच्छा गिफ्ट देना चाहते हो ना, तो बस एक ही काम कर सकते हो कि उसे अप्रिशिएट कर सकते हो उस चीज़ के लिए जो वो आपके लिए कर रहा है। और टीचर कर क्या रहा है, आपको नॉलेज दे रहा है, ठीक है। समझ में आ गया सभी लोगों को? चलिए अब आगे चलते हैं बेटा, मियर स्कैटरिंग भी समझ में आ गई। अब देखो जो बादल हैं वो सफ़ेद दिखाई देते हैं, उसका क्या रीज़न है? देखो Cloud droplets being larger scatter all wavelength of visible light, so cloud appears white. अब देखो क्लाउड में क्या होता है, क्लाउड में ना वेवलेंथ से बड़े क्या होते हैं, ऐसे क्लाउड में मोटे, क्लाउड में तो मिट्टी भी फंसी होती है यार, मोटे मोटे मिट्टी के कण होते हैं, मतलब लाइट की वेवलेंथ से तो बड़े ही होते हैं यार। विजिबल लाइट की वेवलेंथ कितनी होती है, साढ़े तीन सौ नैनोमीटर से साढ़े सात सौ या सात सौ नैनोमीटर के आसपास होती है, सात सौ पच्चीस नैनोमीटर के आसपास होती है, ठीक है। और यानी कि ten to power minus nine metre उसमें नैनो मतलब मीटर में, ठीक है। अब देखो खुद सोच के देखो कि यार मैं ये बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ मैं, मैं ये बोल रहा हूँ कि जो लाइट है वो जिस पार्टिकल से टकराएगी, अगर उसका पार्टिकल का साइज लाइट से क्या हुआ, लाइट्स के वेवलेंथ से बड़ा हुआ, तो हमेशा आसपास व्हाइट कलर दिखाई देगा। जैसे कि सन के चारों तरफ क्या दिखाई दे रहा है हमें, व्हाइट ग्लेयर दिखाई देती है कि व्हाइट कलर की कोई ग्लेयर लगाई हुई है सन के चारों तरफ, मतलब व्हाइट कलर की ऐसे पट्टी लगाई हुई है चारों तरफ सन के। वो क्यों दिखाई देती है, क्योंकि सन की लाइट जो आ रही है वहीं पे कहीं बड़े उससे टकरा चुकी है और वो वहीं के वहीं सारे कलर रिफ्लेक्ट कर चुकी है, और सारे कलर मिलके क्या बना लेते हैं, व्हाइट कलर बना लेते हैं। यही रीजन है कि जो बादल है वो भी हमें सफेद दिखाई देते हैं। यही एक कलर है कि बादल जो है वो हमें क्या दिखाई देते हैं, सफेद दिखाई देते हैं, ठीक है। कैसे दिखाई देते हैं सफेद, कि बादल से जब लाइट टकराती है ना तो बादल के कण इतने मोटे-मोटे होते हैं, या पार्टिकल जो बादल के अंदर होते हैं वो इतने मोटे होते हैं कि वो सारी ही लाइट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, सारी की सारी लाइट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं। अब जब सारी की सारी लाइट ही रिफ्लेक्ट हो रही है बेटा, तो सारी लाइट यानी कि रेड भी रिफ्लेक्ट हो गई, वॉयलेट भी रिफ्लेक्ट हो गई, ब्लू भी रिफ्लेक्ट हो गई, ग्रीन भी रिफ्लेक्ट हो गई, ऑरेंज भी रिफ्लेक्ट हो गई, येलो भी रिफ्लेक्ट हो गई, तो सारी लाइट मिलके क्या बना लेती है, व्हाइट। तो बादल का कलर व्हाइट, बस बेसिक चीज है, समझ में आ गया। चलो बेटा बहुत अच्छी बात है। तो बेटा ये था सारा आज का लेक्चर, किसके बारे में, स्कैटरिंग के बारे में। I hope आप लोगों को समझ में आया और अच्छा लगा। कुछ चीज़ें बेसिक थी जो हमने डिस्कस की। स्कैटरिंग एक बहुत ही बेसिक फिनोमिना है कि पार्टिकल से टकरा के और ऐसे लाइट का फैल जाना स्कैटरिंग कहलाता है। अगर ऊपर ही सारा ब्लू कलर फैल गया है, मतलब कि छोटी-छोटी वेवलेंथ ऊपर ही स्कैटर हो जाती हैं, तो भैया आसमान ऊपर नीला दिखाई देता है। सिर्फ आंखों पे कौन सी पहुंचती है, लाल। आंखों पे लाल कहां से आ रही है, सूरज से, तो सन हमें रेड दिखाई देता है। और जब लाइट की वेवलेंथ से बड़ा पार्टिकल लाइट को टकरा जाए, या लाइट जो है बड़े पार्टिकल से टकरा जाए, लाइट की वेवलेंथ से बड़े साइज के पार्टिकल से टकरा जाए, तो वो सारे ही कलर को वेवलेंथ, सारे ही कलर को क्या कर देता, वापस कर देता, चल बे निकल यहाँ से, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है, सारे कलर मिलके व्हाइट कलर बना लेते हैं। तो यही रीजन है कि सन, सन के चारों तरफ जो ग्लेयर दिखाई देती है वो व्हाइट, और बादल जो होते हैं वो व्हाइट, क्योंकि बादल में जो कण होते हैं मोटे-मोटे होते हैं, लाइट की वेवलेंथ से ज़्यादा बड़े पार्टिकल होते हैं, सारी लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं या स्कैटर करते हैं इस वे में कि सारे कलर लाइट के स्कैटर हो जाए उसी टाइम पे, तो सारे कलर मिलके क्या बना लेते हैं, व्हाइट बना लेते हैं, ठीक है बेटा। चलो अब आगे चलते हैं, आगे चलेंगे तो लेक्चर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में। ये मास्टर क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। Thank you so much and again happy teachers day to all of students, और हमारे खुद के भी टीचर रहे हैं जिन्होंने हमें सिखाया है, मैं उन सभी को भी हैप्पी टीचर्स डे विश करता हूं। चलिए बेटा क्लास को ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.